दोस्तों, lemon water यानी नींबू पानी एक ऐसी चीज़ है जो आजकल बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हो रहा है। इसकी पॉपुलैरिटी का अंदाज़ा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि इवन रेस्टोरेंट्स ने भी इसको सर्व करना शुरू कर दिया है, अपने मेन्यू कार्ड में इसको शामिल कर लिया है। बहुत सारे लोग lemon water को यूज़ करते हैं अलग-अलग रीज़न से। बहुत सारे लोग सुबह-सुबह खाली पेट इसको इस्तेमाल करते हैं चाय और कॉफ़ी की जगह। तो क्या वाकई में नींबू पानी जो है ये इतना ज़्यादा हेल्दी है, इतना ज़्यादा बेनिफिशियल है जितना लोग इसको समझते हैं? वेल, डेफिनेटली बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है नींबू पानी, लेकिन ज़्यादातर लोग जो इसको यूज़ करते हैं वो सिर्फ इसके एक ही बेनिफिट के लिए इस्तेमाल करते हैं या उसके बारे में ही लोग अक्सर जानते हैं, और वो है वेट लॉस। बट क्या आप जानते हैं कि वेट लॉस के अलावा भी नींबू पानी के बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स होते हैं? तो आज की इस वीडियो में हम इसी पर बात करेंगे, जहां मैं आपको बताऊंगा नींबू पानी से मिलने वाले छह बहुत ही अमेजिंग हेल्थ बेनिफिट्स के बारे में, और ये बेनिफिट्स आपको किस तरह से मिलते हैं, क्या उसके पीछे साइंस है, इन सभी पहलुओं के बारे में आज इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे। तो अगर आप जानना चाहते हैं इन सभी चीज़ों के बारे में तो ये वीडियो आप ही के लिए है, इसको एंड तक ज़रूर देखिएगा। वेलकम दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर सलीम और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Healthy Hamesha। सबसे पहला बेनिफिट जो कि नींबू पानी इस्तेमाल करने से हमें मिलता है वो है फैटी लीवर के अंदर। यानी अगर आपको फैटी लीवर की प्रॉब्लम है तो आपके लिए नींबू पानी एक बहुत ही बढ़िया होम रेमेडी बन सकता है। नींबू पानी के अंदर पाया जाता है विटामिन सी और बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट्स, और ये दोनों ही चीज़ें जो हैं हमारी बॉडी के अंदर ग्लूटाथायोन नाम की एक चीज़ को बनाने के लिए मददगार होती हैं। और ये ग्लूटाथायोन जो है बेसिकली ये हमारे लीवर के अंदर जो टॉक्सिन्स जमा हो जाते हैं जब हमारा लीवर फैटी होता है तो उन टॉक्सिन्स को रिमूव करने का काम करता है। और इसी के साथ साथ lemon water जो है ये फैट को मोबिलाइज करने का भी काम करता है, और ये दोनों ही चीज़ें मिलकर फैटी लीवर डिजीज़ के अंदर बहुत ही बढ़िया रिजल्ट्स हमें देती हैं। तो अगर आपको फैटी लीवर की प्रॉब्लम है तो नींबू पानी आपका सबसे बढ़िया दोस्त है, इसको आपको ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए। रोज़ाना सुबह खाली पेट एक ग्लास पानी के अंदर एक नींबू का रस आपको रोज़ाना ज़रूर लेना चाहिए। दूसरा बेनिफिट जो कि नींबू पानी इस्तेमाल करने से आपको मिलता है वो है किडनी स्टोन्स के अंदर। यानी अगर आपको किडनी स्टोन्स की प्रॉब्लम है या आपको बार-बार किडनी स्टोन्स बनते रहते हैं तो उस केस में आपको नींबू पानी ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए। देखिए, जो भी किडनी स्टोन्स हैं मोस्टली ज़्यादातर केसेस में जो होते हैं वो कैल्शियम ऑक्सलेट के होते हैं, और जो नींबू पानी होता है इसके अंदर साइट्रिक एसिड होता है, और साइट्रिक एसिड का ही एक कंपोनेंट होता है जिसको बोलते हैं साइट्रेट। और ये साइट्रेट जो है ये हमारी किडनीज के अंदर जो स्टोन बन जाता है कैल्शियम ऑक्सलेट का, उसको तोड़ने का काम करती है और इसके साथ साथ हमारे यूरिन जो है उसको अल्कलाइन बनाने का काम करती है और इसकी वजह से जो छोटे छोटे स्टोन्स हमारी किडनी में बन जाते हैं वो फ्लश आउट हो जाते हैं और इसके साथ साथ उनका जो रिकरेंस है, बार बार बनने की जो प्रवृत्ति है वो भी कम हो जाती है। तो आप कह सकते हैं कि रीनल स्टोन्स यानी किडनी स्टोन्स अगर आपको हैं या बार बार बनते रहते हैं तो उस केस में नींबू पानी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव हो सकता है। तीसरा बेनिफिट जो कि नींबू पानी रेगुलर इस्तेमाल करने से हमें मिलता है वो ये कि ये हमारी स्किन की जो हेल्थ है उसको इम्प्रूव करने का काम करता है। जब हम नींबू पानी को रेगुलर इस्तेमाल करते हैं तो उससे हमारी बॉडी के अंदर कोलेजन का जो प्रोडक्शन है वो बढ़ जाता है और ये कोलेजन जो है ये बेसिकली एक कनेक्टिव टिश्यू है जो कि हमारी स्किन को टाइट बनाए रखता है, हमारी स्किन की टोन को बनाए रखता है और इसकी वजह से जो रिंकल्स वगैरह की प्रॉब्लम है, झुर्रियों की शिकायत है या स्किन लटकने की शिकायत है वो काफ़ी हद तक कम हो जाती है और ज़्यादा हम लोग जवान दिखते हैं, यानी जितनी हमारी एज है उससे ज़्यादा हम जवान दिखने लगेंगे अगर हमारी बॉडी के अंदर जो कोलेजन है वो प्रॉपर मात्रा में होगा। तो एक बहुत ही बढ़िया जो इफेक्ट है इस नींबू पानी को इस्तेमाल करने का वो ये कि ये हमारी स्किन की क्वालिटी को इम्प्रूव करता है, ज़्यादा टाइट बनाए रखता है, ज़्यादा शाइनी बनाए रखता है और हमारी स्किन ज़्यादा हेल्दी नज़र आती है। चौथा बेनिफिट जो कि नींबू पानी को इस्तेमाल करने से मिलता है वो वही है जिसके बारे में मैंने शुरू में आपसे बात करी थी, वेट लॉस। जी हाँ, ज़्यादातर लोग जो नींबू पानी का इस्तेमाल करते हैं वो वेट लॉस के लिए ही करते हैं और रिसर्च से भी ये बात साबित हो चुकी है कि जो नींबू पानी है उसके अंदर पॉलीफिनोल नाम के एंटीऑक्सीडेंट्स बहुत ज़्यादा होते हैं और ये पॉलीफिनोल्स जो हैं ये हमारी बॉडी के अंदर जो फैट एक्यूमुलेशन है उसको कम करते हैं, वज़न को घटाने का काम करते हैं। इसके साथ साथ जो नींबू होता है ये फैट के एंटागोनिस्ट होता है, यानी ये फैट को जमा ही नहीं होने देता है। तो जो स्टबॉर्न फैट हमारी बॉडी के अंदर जमा हो जाता है उसको मोबिलाइज करने का काम भी नींबू पानी करता है। हमारी बॉडी के अंदर इंसुलिन की सेंसिटिविटी को भी इंप्रूव करता है और डायबिटीज़ मलाइटस जैसी बीमारियों से भी हमें सेफ रखता है नींबू पानी। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, lemon water विटामिन सी का एक बहुत ही बढ़िया सोर्स है और विटामिन सी जो है ये एक एंटीऑक्सीडेंट होता है जो कि हमारी बॉडी के अंदर सेल डैमेज को कम करता है। इसके साथ साथ जो फ्री रेडिकल्स हमारी बॉडी के अंदर डैमेज पैदा करते हैं उसको न्यूट्रलाइज करने का काम भी विटामिन सी करता है। इसके साथ साथ आपको शायद ही पता होगा कि जो विटामिन सी है ये हमारे दिल की बीमारियों को भी कम करता है। दिल के अंदर जो माइक्रोवैस्कुलेचर्स होते हैं, कई बार विटामिन सी की कमी होने की वजह से वहाँ पर ब्लीडिंग ऊज होने लगती है, यानी ब्लड जो है वो बारीक बारीक कैपिलरीज से निकलना शुरू हो जाता है। और जब वहाँ पर ये बारीक बारीक ऊजिंग शुरू होती है ब्लड की, तो उसको कवर करने के लिए, उसको प्लास्टर करने के लिए कोलेस्ट्रॉल और कैल्शियम आके वहाँ पे जम जाता है और ये प्रिकर्सर का काम करता है वहाँ पे प्लैक फॉर्मेशन के लिए, क्योंकि एक छोटी सी भी चीज़ अगर वहाँ पे जम जाती है तो धीरे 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 बढ़ के वो एक प्लैक की शक्ल ले लेती है और कहीं ना कहीं ब्लॉकेज बनाने का काम भी कर सकती है। तो विटामिन सी को सही मात्रा में लेने से हम कार्डियोवैस्कुलर डिजीज से भी सेफ रह सकते हैं, हमारी बॉडी के अंदर इंसुलिन की सेंसिटिविटी होती है वो भी बढ़ती है और इस तरह की टूट फूट डैमेज जो हमारी सेल्स के अंदर रेगुलर होती रहती है उसमें भी हमें काफ़ी मदद मिलती है। इसके साथ साथ विटामिन सी जो है ये ब्लीडिंग को भी कम करता है। जिन लोगों को स्कर्वी की शिकायत होती है, मसूड़ों से खून आने की शिकायत होती है, उन लोगों को भी विटामिन सी की काफ़ी ज़रूरत होती है, तो वो भी इससे पूरी हो जाती है। और विटामिन सी जो है ये हमारी जो आर्टरीज़ हैं, जो हमारी ब्लड वेसल्स हैं, जो नसें हैं, उनकी वॉल्स को हेल्दी बनाने का भी काम करती है। तो बहुत सारे ऐसे इंपॉर्टेंट फंक्शंस हैं जो कि विटामिन सी करता है और ये नींबू पानी हमें इस विटामिन सी की काफ़ी बड़ी मात्रा में आपूर्ति करता है। नींबू पानी जो है ये हमारी बॉडी के अंदर डाइजेशन को भी इम्प्रूव करता है, ये हमारे अंदर कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम को भी सॉल्व करता है, एक लेक्सेटिव का काम करता है। अगर आपको कब्ज़ की शिकायत रहती है तो गर्म पानी के अंदर नींबू मिलाकर पीने से आपको वो प्रॉब्लम भी सॉल्व हो सकती है। इसके अलावा आयुर्वेदिक मेडिसिन में ये माना जाता है कि जो नींबू होता है ये हमारी बॉडी के अंदर अग्नि को पैदा करता है और ये अग्नि जो है ये डाइजेशन को स्टार्ट करने के लिए ज़रूरी होती है। तो जिन लोगों का डाइजेशन कमज़ोर होता है, जिनका लिवर कमज़ोर होता है, जिनको भूख की शिकायत होती है या हाजमा ठीक से नहीं होता है, या जो लोग फैट्स वगैरह खाने के बाद या कुछ चिकना या तला भुना खाने के बाद ज़्यादा अफारा जैसा महसूस करते हैं या इंडाइजेशन की शिकायत महसूस करते हैं, उन लोगों के अंदर नींबू पानी लेने से काफ़ी फ़ायदा मिलता है। तो ये तो बात हो गई कि नींबू पानी से आपको क्या-क्या बेनिफिट्स मिलते हैं। अब बात कर लेते हैं कि इसको इस्तेमाल कैसे आपको करना है, कैसे इसको बनाना है। देखिए, नींबू पानी बनाने के लिए आप गुनगुना पानी भी ले सकते हैं और नॉर्मल वाटर भी ले सकते हैं। एक गिलास पानी के अंदर आप एक नींबू का रस मिला लीजिए और उसको सुबह खाली पेट इस्तेमाल करिए, इससे आपको बेस्ट रिजल्ट्स मिलेंगे। अगर आप ज़्यादा खट्टा नहीं ले पाते हैं या अगर खट्टा खाने से आपको कोई दिक्कत होती है तो उस केस में आप इस नींबू पानी के अंदर एक चम्मच शहद भी मिला सकते हैं। दोस्तों, इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करता हूं। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और इससे कुछ ना कुछ नया आपने आज ज़रूर सीखा होगा। अगर इससे रिलेटेड आपका कोई भी सवाल है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा लेता हूं इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा आपसे इसी चैनल पर एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए। Tata, bye bye and stay healthy Hamesha.